आज हम बात कर रहे हैं नब्बे के दशक की खूबसूरत और लोगप्रिये अभिनेत्री नीलम कोठारी के बारे में जुन्होंने अपने करियर में बाई अलिवुट की कई सुपर हिट और बलाई अकबस्टर फिल्मों में काम किया हैं नीलम कोठारी बाय अलिवुट फिल्मों की उन अभिनेत्रियों में शामिल थी जो हमेशा अपनी फिल्मों और लव एर को लेकर चर्चा में रही है शायद यही वज़य है कि आज भी बाय अलिवुट के दर्शक उनकी फिल्मों को देखना पसंद करते हैं जानकारी के लिए आप लोगों को बता दें कि 49 साल की नीलम कोठारी का जन्म 9 नवंबर 1968 को हंकॉंग में हुआ था उन्होंने अपने बाय अलिवुट करियर की शुरुआत साल 1984 में रिलीज हुई फिल्म जवानी से शुरू किया था इस फिल्म की सफलता के बाद उन्होंने अपने करियर में लव 86, रंडभूमी और परंपरा जैसी कई फिल्मों में काम किया हैं लेकिन साल 1990 में रिलीज हुई फिल्म अगनीपत उनकी करियर की सबसे शांदार फिल्म साबित हुई थी नीलम कोठारी के बारे में तो सभी जानते हैं लेकिन आज हम आप लोगों को उनके पती के बारे में बताने जा रहे हैं आपको बता दें कि नीलम कोठारी ने साल 2011 में समीर सोनी से शादी कर ली थी समीर सोनी फिल्मों और धारावाही के सबसे लोग प्रिये अभिनेताओं में शामिल है समीर सोनी ने अपने करियर में चाइना गेट, विवा, फैशन और बागबान जैसी कई शांदार फिल्मों में अभिने किया है इसलिए आज हम आप लोगों को समीर सोनी की कुछ शांदार दस्वीरें दिखाने दा रही हैं